दिन रात मेहनत करते हैं आप लोग, पैसा बनाना कौन नहीं चाहता? हम सब चाहते हैं भाई, तभी तो मेहनत कर रहे हैं, राइट? आज आपको बताने वाला हूं पैसा बनाने का नंबर वन रूल। ये इतना आसान रूल है कि आपको लगेगा अरे वाह ये तो बड़ा ही आसान है, लेकिन फिर भी आपसे एक सवाल करता हूं और इस प्रेजेंटेशन में भी करूंगा, इस पूरी वीडियो में, इस पूरे लेक्चर में भी करूंगा कि अगर ये इतना ही आसान है तो फिर भी आज करोड़ों लोग मिडिल क्लास ट्रैप में क्यों फंसे हुए हैं? आज आपके बैंक में एक करोड़ रुपए क्यों नहीं है? आज आप लोग हर महीने मेहनत करके हर महीने income कमाने में क्यों लगे हुए हैं? क्यों फंसे हुए हो फिर इस ट्रैप में? अगर सब कुछ इतना ही आसान है तो आज आसान कर दूंगा, लेकिन आप समझने वाले इंसान होने चाहिए। अगर एक ऐसे इंसान आप हैं जो समझ सकता है, दूसरी चीज जो एक्शन ले सकता है, वो इंसान आगे बढ़ जाएगा, वरना बाकी तो फिर सभी लोगों के लिए ये वीडियो केवल एक टाइम पास वीडियो है, आप मत देखिए, वही ज्यादा अच्छा है आप सब लोगों के लिए, राइट? शुरुआत करें, फैंटास्टिक। तो कल की जो मैंने क्लास की थी, कल की जो मैंने वीडियो लॉन्च की थी, सबसे पहले तो वो देखिएगा अगर आपने अभी तक नहीं देखी है। वो कल की वीडियो, मैं उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और उस पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा। वहां पे एक रूल समझाया गया था CSIR, ये बहुत क्रिटिकल है, create, save, invest, de risk. जो CSIR नहीं समझेगा ना, वो आज की वीडियो को बहुत डेप्थ में नहीं समझ पाएगा, क्योंकि उस इंसान को फिर यही नहीं समझ आएगा कि भाई पैसा बनाना कैसे है। तो सबसे पहले कल की वीडियो देखेगा, उसके बाद फिर ये आज की वीडियो देखेगा। अब आगे बढ़ते हैं। इससे पहले कि मैं आज का ये लेक्चर शुरू करूं और आज की इस वीडियो में जो समझाना चाहता हूं वो आपको समझाऊं, आपको अपने आप से और अपने परिवार से, अपने बच्चों से, अपने माता पिता से, अपनी वाइफ से, अपने हस्बैंड से एक वादा करना है। वो वादा क्या है कि आप इसी जन्म में, इसी समय में, और इनफैक्ट वादा कीजिए कि अगले तीन साल के अंदर अंदर, जन्म और समय तो बहुत लंबा है, अगले तीन साल के अंदर अंदर आप अपने परिवार को मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकालेंगे। ये वादा कर लो। मैंने भी वादा किया था अपने आप से, मुझे करीब शायद पांच साल लग गए ये काम करते करते, लेकिन आज गर्व से कहता हूं कि हम लोग, मेरा परिवार, मेरा शर्मा परिवार आज मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकल चुका है। हम मिडिल क्लास में नहीं है और मैं फालतू की नौटंकी नहीं करता, नहीं है, थे लोअर मिडिल क्लास में थे, फिर मिडिल क्लास में आए, लेकिन आज उस ट्रैप से बाहर है। That is for sure. मेहनत लगी, मेरा करियर लगा तेरह साल का, लेकिन आज वहां से बाहर हूं, अब वापस नहीं जाऊंगा, दैट इज फॉर श्योर, क्योंकि बहुत कुछ सीख चुका हूं इस पूरी जर्नी में, बहुत कुछ सीख चुका हूं और वही सिखाता हूं आज एमबीए प्लस के अपने सारे के सारे Courses में। इस काम को करने का केवल एक ही तरीका है और वो है सही शिक्षा। मुझे तो एक बात समझ आ गई कि भाई सही शिक्षा ही एक तरीका है। अब ये सही शिक्षा और बेसिक शिक्षा में क्या फर्क होता है? बेसिक शिक्षा वो है जो आपको कॉलेज में मिलती है, स्कूल में मिलती है, जिसके आप नंबर पाते हो, जिसकी आप डिग्रियां पाते हो और अपने दीवारों पर चिपकाते हो बढ़िया बढ़िया, या दिखाते हो अपने नौकरी के इंटरव्यूज में, जिसका कोई फायदा नहीं है।
सही शिक्षा वो होती है जो एक्चुअली काम करके मिलती है, कोई मशीन ऑपरेट करने से मिलती है, किसी इंटेलिजेंट इंसान के साथ काम करने के साथ पे मिलती है, किसी सही संगत को, किसी सही नेटवर्क को ज्वाइन करने पे मिलती है। वो है सही शिक्षा। काम करने पे जो शिक्षा मिले वो है सही शिक्षा। और मुझे तो अपने जीवन में वही मिली। मैंने तेरह साल एक से एक धुरंधर लोगों के साथ काम किया और सही शिक्षा लेता गया। चलिए अब वापस आते हैं अपने आज के सिंपल रूल पे। ये सिंपल रूल है, सस्ता खरीदो महँगा बेचो। मैंने कहा था ना, सुपर आसान रूल है भाई, सस्ता खरीदो महँगा बेचो। अब आप बोलोगे पारितोष सर इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है, ये तो ऑब्वियस सी बात है। भाई अगर इतना ही ऑब्वियस है, मैं फिर दोबारा आपसे सवाल कर रहा हूं, अगर ये इतना ही ऑब्वियस है तो आप अपने मिडिल क्लास ट्रैप में आज तक क्यों फंसे हुए हो? फिर तो आपको आज तक लाखों चीजें सस्ती खरीदनी चाहिए थी, महंगे में बेच लेनी चाहिए थी। फिर तो आप भी सुपरमैन होते, फिर तो आप भी आज फरारी और बड़ी बड़ी लैम्बोर्गिनी और रोल्स रॉयस में घूम रहे होते। लेकिन आज तो बड़ी फाइट है। आज मैं आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को ये बोल दूं कि 25 लाख रुपए की एक गाड़ी खरीद लो और उसके बाद अपना परिवार चलाओ मस्ती में, है ना, अपने परिवार को हॉलिडे पे लेके जाओ, you know everything, just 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 live life man. कर लोगे? नहीं कर पाओगे ना। आज इतनी फाइट क्यों है? आज फाइट केवल इसलिए है क्योंकि ये ये बेसिक रूल आप अपने जीवन में इंप्लीमेंट ही नहीं कर पाए। सुन लिया आपने, समझ लिया आपने, हाँ भैया सस्ता खरीदो महंगा बेचो, यही तो होता है, सा, सारा खेल यही तो है भाई। सस्ता खरीदोगे महंगा बेचोगे, बीच का जो गैप है वो मार्जिन है, वहीं से प्रॉफिट निकलता है, वहीं से ये आपका कैश फ्लो है, यहीं से ग्रॉस प्रॉफिट, यहीं से नेट प्रॉफिट, यही सारा धंधा है। इसके ऊपर आप कितनी फैंसी चीजें बना लो, आर ओ सी ई क्या है और ई पी एस क्या है, and so on and so forth, लेकिन बेसिक्स तो यही है ना। अब आपको करना क्या है, ये थ्योरी तो क्लियर है, लेकिन आपको करना क्या है उसको डिस्कस करेंगे अभी आगे चल के इस पूरे सेशन में। लेकिन ये रूल अपने दिमाग में डाल लीजिए। सुनने में तो बहुत ही ज्यादा आसान है जैसे मैंने कहा, फिर भी भाई करोड़ों लोग आज भी मिडिल क्लास ट्रैप में फंसे हुए हैं। आप क्यों नहीं बाहर आ पा रहे? पता है क्यों? क्योंकि आप लोग, ध्यान से इस बात को समझिए, आप लोग नहीं खरीदते जब चीज सस्ती होती है। यह प्रॉब्लम है आपके साथ। आप लोग नहीं खरीदते जब चीज सस्ती होती है। अब आपको समझाऊंगा कि चीज सस्ती कब होती है, वो भी समझाऊंगा, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। कोई भी चीज सस्ती कब होती है, एक सिंपल सा एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। एमआरएफ का शेयर जो आज करीब एक लाख सत्रह हजार रुपए का है, एक शेयर, आज से पंद्रह बीस साल पहले एमआरएफ का एक शेयर कुछ हजार रुपए का था। तो यहां पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आज से कुछ साल पहले यानी समय, टाइम, अभी डिस्कस करेंगे इस क्लास में, आज चलते हैं अभी आगे, राइट। मिडिल क्लास इंसान सिर्फ और सिर्फ सोचता रह जाता है, एक्शन नहीं लेता। यह प्रॉब्लम है मिडिल क्लास के साथ। हम लोग सोचते रह जाते हैं, हमको डर पहले खा जाता है, हम रिस्क पहले देखना शुरू कर देते हैं, हम एक्शन नहीं लेते। ये मेरे साथ भी प्रॉब्लम थी, मैं बहुत सच्चाई से बोल रहा हूं। बहुत सालों तक, मुझे तो आज भी लगता है, मैं कई बार अपने परिवार से भी डिस्कस करता हूं, काश मैंने जब से कमाना शुरू किया था तब से कुछ नहीं, मैं हजार रुपए अगर म्यूचुअल फंड में डालता ना हर महीने के, आज मैं ही करोड़पति होता, सिर्फ अपनी investment से करोड़पति होता। ये मजाक की बात नहीं है। किसी ने मुझे उस समय बता दिया होता, मैं हर महीने बैठ करके कुछ नहीं, केवल मैं तीन या चार स्टॉक खरीदता एमआरएफ के, या और अच्छी कंपनीज के, स्टेबल कंपनीज के ब्लू चिप स्टॉक्स खरीद लेता। कोई ट्रेडिंग नहीं, कोई धंधाबाजी नहीं, कोई पेनी स्टॉक्स नहीं, कुछ नहीं, अच्छे ब्लू चिप स्टॉक्स खरीदता, मैं आज करोड़पति होता सिर्फ अपनी इन्वेस्टमेंट्स को लेकर। लेकिन उस टाइम किसी ने समझाया नहीं। और दूसरी बात, क्योंकि हम मिडिल क्लास के लोग हैं तो हमारे यहाँ तो भैया डर का माहौल पहले होता है। हमें तो पहले डराया जाता है, पैसा खो गया तो ये हो गया तो वो हो गया तो ऐसा हो गया तो। अरे किसी ने ये क्यों नहीं समझाया कि बेटा CSIR करो, क्रिएट करो, सेव करो, इन्वेस्ट करो, डी रिस्क करो। और उसके बाद जो आज पारितोष सर समझा रहे हैं वो समझाना चाहिए था कि बेटा सस्ता खरीदो और महंगा बेचो, यही तो सारा धंधा छुपा हुआ है। लेकिन हमें नहीं समझाता कोई ये बात, ना स्कूल में ना कॉलेज में। डिग्रियां आप मोटी मोटी ले लेते हो, उसके ऊपर भी लोन ले लेते हो, और आपका जीवन, जीवन ही बर्बाद है। मतलब जीवन की शुरुआत ही बर्बादी से होती है। ये प्रॉब्लम है मिडिल क्लास के साथ। और इसीलिए मैंने तो ठान लिया है कि मैं अपने जीते जी कम से कम, भगवान मुझे उतनी शक्ति दे और आप लोग मेरे साथ जुड़ते रहें, एक करोड़ भारतीयों को उनके मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकालूंगा। इसलिए मैं अपने Courses बना रहा हूं, इसलिए इतनी सादी साधारण भाषा में समझा रहा हूं। कोई नहीं समझाता ये सारी बातें, क्योंकि लोगों को अपना प्रॉफिट देखना है, मुझे नहीं देखना। मैं आपसे इतना कोई लाखों रुपए तो चार्ज करता नहीं हूं। It's as simple as that. चलिए, तो मिडिल क्लास इंसान क्या करता है, सोचता बहुत रह जाता है, एक्शन नहीं लेता। इसमें आपकी गलती नहीं है, आपको जो you know बड़ा किया गया ना पाल पोस कर, वो ऐसे ही बड़ा किया गया, आपकी संगत ऐसी रही है, कभी सोचा ही नहीं कि इन्वेस्ट कर दें, कभी किसी ने वैसी डायरेक्शन दी नहीं, इसलिए आपको कभी समझ नहीं आया। अब सडनली जब आंखें खुल रही हैं तो भैया क्या समय निकल चुका है, टाइम निकल चुका है, देख लिया, और फिर टाइम निकल जाता है, समय निकल जाता है, और जैसे जैसे समय निकलता रहता है महंगाई बढ़ती रहती है। ये तो ऑब्वियस सी बात है। अब ऐसा क्यों होता है? मैंने कहा ऑब्वियस सी बात है, ऐसा क्यों होता है वो भी समझाऊंगा। इस क्लास में आज सारी बत्तियां जल जाएंगी, राइट। यहीं एक अमीर इंसान क्या करता है, अमीरों के घरों में ना बच्चों को पहले ही सिखा दिया जाता है कि बेटा बहुत सिंपल सी बात है, समय सबसे क्रिटिकल चीज है, टाइम रहते अगर कोई चीज खरीद ली जाए तो हमेशा सस्ती होती है, और टाइम जाते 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 वो टीम वो चीज महंगी होगी, हमेशा ऐसा ही होगा, हमेशा ऐसा होगा। आप गाड़ी ले लो, सब्जी ले लो, घर ले लो, कपड़े ले लो, आपको जो करना है कर लो, हर चीज समय रहते रहते सस्ती होती है, समय निकल जाता है तो भैया बैंड बज चुका होता है। It's as simple as that. पैसे की वैल्यू कम हो जाती है जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता है। यह समझाने वाला था मैं आपको। मैंने आपको कहा था ना, ये तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई टाइम जैसे जैसे आगे बढ़ता है महंगाई बढ़ती रहती है। क्यों? ये महंगाई क्या होती है वो भी अभी समझा दूंगा नेक्स्ट स्लाइड में कि महंगाई क्या होती है। पैसे की वैल्यू कम होती रहती है। भाई जो चीज आप सौ रुपए में खरीद, जितनी सारी चीजें आप सौ रुपए में खरीद पाते थे, आज से मान लीजिए मैं कह रहा हूं पांच साल पहले, दस साल पहले, आज उतनी चीजें खरीद सकते हो आप सौ रुपए में? खरीद के दिखा दो मुझे। नहीं खरीद सकते। दैट इज द प्रॉब्लम. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपके सौ, जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा आपके सौ रुपए की वैल्यू कम हो गई। और ऐसे ही होगा, आपके हजार रुपए की भी वैल्यू कम होगी, एक लाख की भी वैल्यू कम होगी, दस लाख की भी वैल्यू कम होगी। जो चीज आज आप दस लाख रुपए में कर पा रहे हो, आज से पांच साल बाद नहीं कर पाओगे। पांच साल क्या, छोड़ दो उस बात को, तीन साल बाद भी नहीं कर पाओगे। पैसे की वैल्यू तो कम होती रहेगी। तो भाई इसी को आसान भाषा में कहते हैं महंगाई।
आज समझ आई <laughs> कि आप लोग आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे? और यही तो ट्रैप है। वो ट्रैप क्या होता है? ट्रैप का मतलब क्या? ये ऐसा गड्ढा है जिससे बाहर निकल पाना बहुत मुश्किल है। भाई देखो ऐसा है, आपकी परवरिश ऐसी हुई है कि आप रिस्क कभी लोगे नहीं। आप सी और रिस्क है नहीं एक्चुअली। investment करने में लाखों करोड़ों लोग कर रहे हैं, कोई इतना बड़ा कोई रिस्क नहीं है। आप कोई पचास करोड़ रुपए नहीं कहीं घुसा के बैठ जाओगे अपने, रिस्क नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि आपकी परवरिश वैसे हुई नहीं, माइंडसेट वैसा है नहीं, Growth Mindset तो आपका है ही नहीं, तो आप कभी सोचोगे ही नहीं। और समय निकलता जाएगा, निकलता जाएगा, निकलता जाएगा, जब चीज बहुत महँगी हो जाएगी फिर आप महँगाई में खरीदोगे और फिर आप सोचोगे अच्छा यार अब ये बढ़ जाए बढ़ जाए। अरे कितनी बढ़ जाएगी भाई, कोई चीज कितनी बढ़ जाएगी? महँगा खरीदा, छोटा बहुत कोई एक आध शायद प्रॉफिट बना लोगे मुश्किल से अगर बना लिया तो, और फिर उसके बाद मारे जाओगे। इसीलिए आप कभी मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर नहीं निकल सकते। इसका केवल एक ही तरीका है जो मैंने पहला, पहले आपको बताया, सही शिक्षा। अगर शिक्षा सही समय पे मिल जाए तो इंसान एक्शन ले लेता है। लेकिन क्या करें, शिक्षा के साथ संगत भी होनी बहुत जरूरी है। सही गुरु, सही गुरुकुल का होना बहुत जरूरी है, तभी इंसान में कॉन्फिडेंस आएगा ना। क्योंकि परिवार में तो कोई कॉन्फिडेंस दे नहीं रहा, तो आजू बाजू कोई तो कॉन्फिडेंस देने वाला हो आपके, तभी तो आप आगे जाके कोई स्टेप ले पाओगे, राइट। अब थ्योरी ओवर हो चुकी है, आज की इस क्लास की थ्योरी मैंने ओवर कर दिया, प्रैक्टिकल पे आते हैं। भाई करना क्या है, सीधी सीधी बात। सबसे पहली तीन चीजें बताऊँगा आपको। सबसे पहली चीज, बाय अर्ली, जल्दी खरीदो। जो भी खरीदना है जल्दी खरीद लो। सिंपल बात बता रहा हूं आपको, सादी बात है एकदम, जल्दी खरीद लो। मैं तो यही करता हूं, मुझे कुछ भी भैया एयर टिकट बुक करानी है पहले करा लूंगा, ट्रेन की टिकट बुक करानी है पहले करा लूंगा, कहीं हॉलीडे बुक कराना है पहले करा लूंगा, मेरे को लैपटॉप खरीदना है पहले खरीद लूंगा। मैं नहीं वेट करूंगा इस सब, इन सब चीजों की कि भाई उनका कोई नया वर्जन आने वाला, भाई नया वर्जन आएगा तो महंगा ही आएगा। इनफैक्ट जब नया वर्जन आएगा तो पुराना एकदम जो, एकदम जो निकलने वाला मार्केट से वर्जन होता है ना, बहुत सस्ता हो जाता है। That is the right time to buy it. तो सबसे पहले बाय अर्ली, जितनी जल्दी खरीद, खरीद सकते हो खरीद लो चीजों को, कोई भी चीज हो, बाय अर्ली। एमआरएफ का स्टॉक खरीदा होता पंद्रह साल पहले बाय अर्ली तो आज होते करोड़पति। इसलिए कह रहा हूं बाय अर्ली, जल्दी खरीदो, जल्दी खरीदो, खरीदने का डिसीजन तुरंत लो, तुरंत लो, ठीक है। नंबर दो, सोचो कम, जल्दी खरीदो। पहला क्या था? बाय अर्ली, जल्दी खरीदो। नंबर दो, सोचो कम और जल्दी खरीदो। एक मिडिल क्लास इंसान की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि वो सोचता रह जाता है, ये स्टॉक खरीदूं या ना खरीदूं, ये म्यूचुअल फंड खरीदूं या ना खरीदूं, मेरा नुकसान हो गया तो ये रिस्क बहुत ज्यादा है, दुनिया क्या कह रही है, दुनिया ये कर रही है, दुनिया वो कर रही है। फिर आप आजकल तो बड़ा आसान हो गया, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स आपको आके बहुत सारा ज्ञान देते हैं और आप उनका ज्ञान ले लेते हैं। आपको लगता है अरे वाह अब मेरे पास कॉन्फिडेंस आ गया, अब मैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी नहीं, अब मैं यूट्यूब यूनिवर्सिटी का डॉक्टर बन चुका हूं, और आप लगा देते हो अपना पैसा। समझ आपको होती नहीं, डेप्थ आप में क्रिएट होती नहीं। और इसी कारण से होता क्या है, सोचते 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 होते एकदम महंगाई की चीज खरीदते हो, महंगी चीज खरीदते हो। अरे सामने वाला इंसान अगर आपको कुछ बेच रहा है तो वो महंगी चीज ही बेच रहा है यार, उसको भी तो अपना कमीशन बनाना है।
अकल क्यों नहीं लगाते इस बात पे? इसलिए कहा, कल जो वीडियो लॉन्च की थी उसको जरूर देखना, CSIR, एक बार नहीं दस बार देखना उस वीडियो को, दस बार कम से कम, तब कहीं जाके दिमाग की बत्ती जलेगी आप लोगों की, तब एक्शन लेना शुरू करोगे। तो सोचो कम और जल्दी खरीदो, वरना सोच में रह गए तो क्या होगा, समय निकल जाएगा, और समय के साथ साथ चीज महँगी होती है। क्यों होती है, क्यों होती है? मुझे कमेंट्स में लिख के बताओ, समय के साथ चीज महँगी क्यों होती है? कमेंट्स में लिख के बताना, समय के साथ चीज महँगी क्यों होती है। अगर आपने अभी तक की क्लास मेरे साथ अच्छे से की है तो आप आंसर दे दोगे। नंबर तीन, अब बारी आती है, मैंने कहा ना खरीदो खरीदो खरीदो, तो खरीदो क्या, क्या खरीदो? खरीदो सिर्फ तीन चीजें। एसेट्स, आपने किसी एसेट में इन्वेस्ट कर दिया, कोई भी एसेट हो, राइट, वो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको गोल्ड एसेट लगता है आप गोल्ड लो, सिल्वर एसेट लगता है सिल्वर लो, कमोडिटीज हो गए, आपको लैंड एसेट लगता है, आपको घर एसेट लगता है, रियल एस्टेट लगता है, आपको स्टॉक्स खरीदें, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। एसेट्स पहले खरीदो, एसेट्स, फिर लर्निंग, जो सीखता रहेगा वो जीतता रहेगा। मेरा तो सिंपल सा फंडामेंटल है लाइफ में, मैं तो बहुत खरीदता हूं लर्निंग, मैं किताबें भी बहुत खरीदता हूं, मैं Courses भी बहुत खरीदता हूं, मैं लोगों के साथ इवेंट्स भी अटेंड करता हूं, you know कुछ बहुत स्पेसिफिक बहुत एक्सक्लूसिव इवेंट्स भी होते हैं, मैं वो भी अटेंड करता हूं, बहुत महँगे महँगे, क्योंकि वहां पे एक अच्छी संगत मिल पाती है, दिमाग खुलता है नेक्स्ट लेवल का जाके, राइट। और तीसरी चीज इंश्योरेंस। इंश्योरेंस आपको डी रिस्क कर देती है। भगवान ना करे कभी कुछ इधर उधर हो जाए, health insurance, general insurance, life insurance होनी चाहिए आपके पास हमेशा। तो तीन चीजें मैंने बता दी क्या खरीदना है आपको। सबसे पहले एसेट्स, फिर लर्निंग, फिर इंश्योरेंस। एक चीज यहां पे मिसिंग है, पता है क्या, जो आप सबसे ज्यादा खरीदते हो, बता दूं, एंटरटेनमेंट। आपको मूवी देखनी है, आपको नए कपड़े खरीदने हैं, चाहे कपड़ों की नीड हो या ना हो। मैं तो आज गर्व से बोलता हूं, आप लोगों को बड़ा अजीब लगेगा सुन के, लेकिन गर्व से बोलता हूं, मेरे पास भैया दो कोट पैंट है, मेरे पास कुल मिला के शायद पांच शर्ट्स होंगी, दो जीन्स हैं, एक नई एक पुरानी, दो जोड़ी जूते और अपनी आई थिंक शायद दो या तीन ट्राउजर्स, कुछ कुर्ते पजामे, दैट्स इट. ये है मेरा पूरा आज तक का अड़तीस साल का रिकॉर्ड कपड़े खरीदने का। और मैं सबसे कम कपड़े खरीदता हूं। कोई घड़ी वड़ी कोई फैंसी नहीं पहनता, कोई डिजिटल घड़ी नहीं, कोई अच्छी कुछ नहीं है ही नहीं, है ही नहीं। इनफैक्ट मेरे जीवन की सबसे महँगी घड़ी मुझे दी गई थी गिफ्ट, जिस समय मेरी शादी होने वाली थी। बस सबसे महँगी घड़ी मुझे आज भी याद है, वो सात हजार रुपए की घड़ी थी। वो दिन हो गया और आज का दिन हो गया, मैंने पलट के कभी घड़ी नहीं खरीदी। मैं तो नहीं पहनता महँगी महँगी कोई अंगूठियां या चेन्स अपने गले में या हाथ में। क्यों? क्योंकि मैं अपना पैसा इन्वेस्ट करता हूं इक्विटीज में, मैं अपने पैसे को इन्वेस्ट करता हूं एसेट्स बिल्ड करने में, मैं अपने पैसे को इन्वेस्ट करता हूं सही इंश्योरेंस बाय करने में, मैं अपने पैसे को इन्वेस्ट करता हूं अपनी लर्निंग में। यह है जीवन। लेकिन आप कहां जाते हो? आप तो एंटरटेनमेंट की तरफ जाते हो, आपको तो मस्ती मजा चाहिए। और एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट में ही अपना नुकसान कैसे करते हो बताऊं? अब कोई सामने आपके आया बड़ा एकदम धमाकेदार अपना रूप दिखा के, और उसने बोला देखो मैं तुम्हें पचास लाख रुपए बनाना सिखाऊंगा।
बट पहले मेरे साथ एक लाख रुपए इन्वेस्ट करो, और आपने कर दिए और आपका हो गया नुकसान, क्योंकि डेप्थ तो कभी क्रिएट हुई नहीं थी। तो सबसे पहले एक बात समझ जाओ भाई लोगों, सौ percent please stop wasting your money and stop wasting your time. खरीदनी सिर्फ तीन चीजें हैं, एसेट्स, लर्निंग और तीसरी चीज है इंश्योरेंस, राइट। जितना टाइम सोचने में लगा रहे हो, महँगाई का हिस्सा बनते जा रहे हो। हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी के साथ अपने कमरे में ये पोस्टर छपवा लो। जितना टाइम सोचने में लगा रहे हो, महँगाई का हिस्सा बनते जा रहे हो। अब आपकी कुछ महँगाई तो मैं कम कर देता हूं, ये, ये मेरा उत्तरदायित्व है, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। देखिए, साल 2023 में हमने 10 Courses लॉन्च किए एमबीए प्लस के। साल 2024 में भी हम 9 या 10 Courses लॉन्च करेंगे। और अब Courses की फीस भी बढ़ गई है, जैसे जैसे समय बढ़ रहा है हमारी फीस भी बढ़ गई है। साल 2023 में जितने भी हमने Courses लॉन्च किए, आज उनकी करीब वैल्यू है बीस हज़ार रुपए की। साल 2024 में हम जो Courses लॉन्च करेंगे उनकी करीब वैल्यू होगी नियर अबाउट तीस हज़ार रुपये, अट्ठाईस से तीस हज़ार रुपये। तो टोटल हमारे Courses 2023 और 2024 के मिला के करीब पचास हज़ार रुपये तक की वैल्यू के होंगे, अड़तालीस से पचास हज़ार रुपये तक की वैल्यू के टोटल Courses होंगे। अब मुझे पता है कि मैंने आपसे अड़तालीस पचास हज़ार रुपये नहीं लेने, I am very clear about it, right. और मैंने डे वन पे आपको वादा किया था आपको लोन तो लेने नहीं दूंगा मैं, शिक्षा का धंधा खुद करूंगा नहीं, धंधा नहीं करूंगा। हाँ, जो मेहनत कर रहा हूं उसका मैं पैसा लूंगा आपसे, लेकिन शिक्षा का धंधा नहीं करूंगा और आपको लोन में धकेलूंगा नहीं, ताकि आपके माता पिता को, आपके परिवारजनों को मुश्किल ना हो। क्योंकि अपना मिशन क्लियर है, भारत के एक करोड़ लोगों को मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकालना है, बस इतनी अच्छी शिक्षा दे देनी है। और इसीलिए आज आपको दे रहा हूं हमारी आज तक की सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा वैल्यूएबल ऑफरिंग। मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा वैल्यूएबल एमबीए प्लस शायद कभी था और शायद कभी होगा। वो है हमारा super pack. Super pack का मतलब है कि साल 2023 और साल 2024, साल 2023 जो निकल चुका है और साल 2024 जो अब आने वाला है, इसके सारे के सारे Courses, सारे ऑल द Courses, सब कुछ टोटल जो मैंने आपको कहा ना अड़तालीस से पचास हजार रुपए के होंगे, राइट, वो अड़तालीस से पचास हजार रुपए नहीं, आपको केवल नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहे हैं। That's it. इस वीडियो के साथ मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, आप उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा, ये नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए की पेमेंट कीजिएगा। That's about it, it's as simple as that. और अगर आप एमबीए प्लस के पुराने लर्नर हो, अगर ऑलरेडी आप मेरे साथ पिछले एक साल से जुड़े हुए हो, एमबीए प्लस के पुराने लर्नर हो, तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मैंने एक कूपन कोड डाला हुआ है, वो कूपन कोड का इस्तेमाल कीजिएगा, आपको मैसिव डिस्काउंट मिलेगा इस पर। बहुत सही। देखा, जो एमबीए प्लस के मेरे साथ पुराने लोग जुड़े हुए हैं उनका तो फायदा है भाई। देखो, मैं तो हमेशा कहता हूं ना, इस, इस मैंने वीडियो में क्या सिखाया आपको, जो समय पे खरीद लेगा चीज उसको सस्ती मिलेगी, जो समय के बाद खरीदेगा, भाई जिसने जो मेरे साथ एक साल पहले जुड़ा था उसको आज हमारा super pack भी सस्ता मिलेगा, जो आज जुड़ा है भाई उसके लिए थोड़ी तो महंगाई होगी होगी, ये तो ऑब्वियस ही बात है, ये तो समय का you know प्रावधान है, ऐसे ही चलता है ये सब कुछ। आप लोग मेरे साथ एक साल पहले जुड़ जाते, आज फ़ायदा हो जाता। फिर भी बहुत मेजर फ़ायदा हो रहा है। अड़तालीस से पचास हज़ार रुपये के Courses आपको केवल नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के मिल रहे हैं। ये भी दोबारा कह रहा हूँ, समय रहते रहते ये खरीद लो। कल को कहीं ऐसा ना हो कि फेब्रवरी या मार्च में जाके, हो सकता है जनवरी में ही ये जो हमारा SUPER PACK है, ये नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे की जगह ये हो जाए पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का या बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, तब भी सस्ता होगा। भाई अड़तालीस पचास हज़ार रुपए के कोर्स अगर आपको बीस इक्कीस हज़ार रुपए में मिल रहे, मिल रहे हैं तो भी फायदा है, फिफ्टी परसेंट का फायदा है ऑलमोस्ट सीधा सीधा। तो एक बात समझ जाइए, समय के साथ साथ रहते रहते तीन चीजें खरीदनी है, वो आपको मैं बता चुका हूं। अगर आपको ये चीज समझ आ जाए तो आपको बधाई हो, और अगर आपको ये चीज ना समझ आए तो भाई फिर नुकसान आप ही का है और आप खुद ही कर रहे हो अपना नुकसान खुद, मर्जी टोटली आपकी है। ये है अब आपके सामने स्क्रीन पर वो सारे के सारे दस Courses जो हम साल 2023 में लॉन्च कर चुके हैं। साल 2024 में हमारा बहुत मेजर मुद्दा होगा पैसे का। हम पैसे को लेकर ज़्यादा Courses लॉन्च करने वाले हैं। साल 2023 में हमने लॉन्च किए Growth Investing, बातचीत, how to Create Money, idea से बिजनेस, Sales का ब्रह्मास्त्र, इंपल्स पे कोर्स लॉन्च किया, Seva se Sales, Growth Mindset, Digital Marketing Part 1, Digital Marketing Part 2 and how to get a 20 lakh rupee Salary. साल 2024 में भी एक से एक धुरंधर Courses लॉन्च होंगे। एक एक करके अगर आप इंडिविजुअली सारे Courses लोगे तो आपको महंगा पड़ेगा, क्योंकि समय के साथ लोगे ना फिर आगे जाके। लेकिन आज ही अगर ये नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए की पेमेंट करोगे, हमारा SUPER PACK लोगे, तो आपको ये सारे के सारे Courses और आने वाले साल 2024 के सारे के सारे Courses तुरंत मिल जाएंगे। It's as simple as that. तुरंत मतलब जैसे जैसे वो लॉन्च होते रहेंगे आपको वो Courses ऑटोमेटिकली मिल जाएंगे, लेकिन आज ही के प्राइस पे। प्राइस आज का लॉक करोगे, वैल्यू हमेशा आगे की मिलेगी। अब मर्जी आपकी है। मैंने जो आपको अपने जीवन में इंप्लीमेंट किया वो सिखा दिया है। आपको सीखना हो और एक्शन लेना हो तो लीजिए, आपको नहीं सीखना हो, नहीं एक्शन लेना हो, जीवन आपका है, आप स्वतंत्र हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे तो आगे बढ़ना है और भारत देश के एक करोड़ मिडिल क्लास लोगों को उनके मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकालना है। अब मैं आपको मिलूंगा एमबीए प्लस के SUPER PACK में। लीजिए ये SUPER PACK, be the solid one person, वो एक सॉलिड एक इंसान बन जाओ जो अपने परिवार को अगले तीन साल में मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकाल लेगा। आपको बहुत बहुत बधाई हो और आपको और आपके परिवार को बहुत सारे आशीर्वाद। मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकल जाओ मेरे दोस्तों, आप बाहर निकलोगे ना, मेरा जीवन सफल हो जाएगा। फिर जब मैं ऊपर जाऊंगा भगवान के पास, मैं बोलूंगा देखो भगवान जी, बाकी सारे जो मैंने कर्म किए, जो भी किया वो किया, लेकिन भगवान जी एक बात तो अच्छी कर दी, भारत देश के एक करोड़ लोगों को मिडिल क्लास ट्रैप से बाहर निकाल के आया हूं। अब आप बताओ आपके लिए किस काम आ सकता हूं? तो मुझे भी अच्छे कर्म करने में मदद करो, खुद भी आगे बढ़ जाओ। नमस्कार, जय हिंद।